हेलो एवरीवन, आज हम Nida Fazli जी के द्वारा लिखा हुआ पाठ पढ़ेंगे। अब कहाँ दूसरे के दुख से दुखी होने वाले। तो शुरू करते हैं हमारा पाठ। यहाँ पर देखो, बाइबल के सुलेमान, जिन्हें कुरान में सुलेमान कहा गया है, ईसा से 1025 वर्ष पूर्व एक बादशाह थे। एक बादशाह की कहानी है ये। और यह कहा जाता है कि वे मनुष्यों के ही नहीं बल्कि पशु पक्षियों के भी राजा थे। उनको सभी भाषाएं बोलनी आती थी, पशु पक्षियों की भाषाएं बोलनी उन्हें आती थी। एक बार क्या हुआ कि एक बार ऐसा हुआ, उन्होंने रास्ते में जब वो जा रहे थे तो घोड़ों की टापों की आवाज़ सुनी। और किसने सुनी? चींटियों ने। और वो बोलने लगी कि आप जल्दी से अपने अपने बिलों में चलो, फौज आ रही है। सुलेमान ने उनकी बात सुन ली और कहा कि घबराओ मत, सुलेमान को खुदा ने सबका रखवाला बनाया है। मैं किसी के लिए मुसीबत नहीं हूँ, बल्कि सबके लिए मैं मोहब्बत हूँ। चींटियों ने उनके लिए ईश्वर से दुआ की और सुलेमान अपनी मंजिल की तरफ चले गए। ये देखो यहाँ पे दिखाया भी है कैसे वो जा रहे थे रास्ते में, घोड़ों पे सवार होके राजा जो थे वो। उसके बाद देखो यहाँ पे हम आ जाते हैं नेक्स्ट पेज पर। यहाँ आप देखो कि एक ऐसी घटना का जिक्र सिंधी भाषा के महाकवि शेख अयाज ने अपनी आत्मकथा में किया। उन्होंने बताया कि एक दिन उनके पिता कुएं से नहाकर लौटे, माँ ने भोजन परोसा। उन्होंने जैसे ही रोटी का कोर तोड़ा यानी टुकड़ा तोड़ा तो उनकी नज़र अपनी बाजू पर पड़ी। वहाँ एक काला चोंटा रेंग रहा था। चींटा होता है चोंटा। वह भोजन छोड़ करके उठ खड़े हो गए। माँ ने पूछा कि क्या बात है, क्या भोजन अच्छा नहीं लगा? तो शेख अयाज के पिता बोले, नहीं यह बात नहीं है, मैंने एक घर वाले को बेघर कर दिया, उस बेघर को कुएं पर उसके घर छोड़ने जा रहा हूँ। बाइबल यानी कि वो चींटे पर दया कर रहे हैं। बाइबल दूसरे पावन ग्रंथों में नूह नाम के एक पैगंबर का जिक्र मिलता है। उनका असली नाम लश्कर था, लेकिन अरब ने उनको नूह के लक़ब से याद किया है। वह इसलिए कि आप सारी उम्र रोते रहें। इसका कारण एक जख्मी कुत्ता था। नूह के सामने से एक बार एक घायल कुत्ता गुजरा। एक घायल कुत्ता उसके सामने से गुजरा। नूह ने उसे दुत्कारते हुए कहा कि दूर हो जा गंदे कुत्ते, इस्लाम में कुत्तों को गंदा समझा जाता है। कुत्ते ने उसकी दुत्कार सुनकर जवाब दिया, न मैं अपनी मर्जी से कुत्ता हूँ, न तुम अपनी पसंद से इंसान हो। बनाने वाला सबका तो वही एक है। मट्टी से मट्टी मिले खो के सभी निशान, किसमें कितना कौन है कैसे हो पहचान।
उन्होंने जब उसकी बात सुनी तो दुखी होकर मुद्दत तक रोते रहे, काफ़ी समय तक रोते रहे। महाभारत में युधिष्ठिर का जो अंत तक साथ निभाता नजर आता है वह भी प्रतीकात्मक रूप में एक कुत्ता ही था, यानी कि उनके साथ भी एक कुत्ता लास्ट तक था युधिष्ठिर के साथ। सब साथ छोड़ते गए, लेकिन केवल वही उनके एकांत को शांत कर रहा था, केवल कुत्ता उनका साथ निभा रहा था, यानी कि कुत्ते को यहाँ पर बहुत ही वफादार बताया है। दुनिया कैसे वजूद में आई, पहले क्या था, किस बिंदु से इसकी यात्रा शुरू हुई, इन प्रश्नों के उतार, उत्तर विज्ञान अपनी तरह से देता है, धार्मिक ग्रंथ अपनी अपनी तरह से देते हैं। संसार की रचना भले ही कैसे हुई हो, लेकिन धरती किसी एक की नहीं है। पंछी, मानव, पशु, नदी, पर्वत, समंदर आदि की इसमें बराबर की हिस्सेदारी है। यह और बात है कि इस हिस्सेदारी में मानव जाति ने अपनी बुद्धि से बड़ी-बड़ी दीवारें खड़ी कर दी। ऐसी दीवारें खड़ी कर दी, बड़ी-बड़ी दीवारें खड़ी कर दी हैं। पहले पूरा संसार, पहले क्या था, पूरा संसार जो था एक परिवार के समान होता था। अब टुकड़ों में बांट करके उसे क्या बना दिया है, छोटे-छोटे हिस्सों में हमें बांट दिया गया है। पहले बड़े-बड़े दालान आंगन में सब मिलजुल कर रहा करते थे, अब छोटे-छोटे डिब्बे जैसे घरों में जीवन सिमटने लगा है। बढ़ती हुई आबादी ने क्या कर दिया है, हमें कैसा बना दिया है, समुद्र को पीछे सरकाना शुरू कर दिया है, पेड़ों को रास्ते से हटाना शुरू कर दिया है, फैलते हुए प्रदूषण ने पंछियों को बस्तियों से भगाना शुरू कर दिया है। यानी कि हम सब इस तरह की नेचर से हम पंगा ले रहे हैं और नेचर को हमने ख़त्म करना शुरू कर दिया है। उसके बाद यहाँ देखो, इस पेज पर आप आ जाइए। कई सालों से बड़े-बड़े बिल्डर समुद्र को पीछे धकेल रहे हैं, जमीन को हथिया रहे थे। बेचारा समंदर लगातार सिमटता जा रहा था, यानी कि अब पहले से वो छोटा हो गया है। उसकी तुलना इंसान से की है। पहले उसने अपने फैली हुई टांगे समेटी, थोड़ा सिकुड़ कर बैठ गया, सिमट कर बैठ गया, फिर जगह कम पड़ी तो उकड़ू बैठ गया, फिर खड़ा ही हो गया, यानी कि उससे भी कम जगह में हो गया। तो इस तरह से किस तरह से समुद्र को छोटा किया गया, यहाँ पर लेखक ने ये बताया है। मेरी माँ कहती थी, सूरज ढले आंगन के पेड़ों से पत्ते मत तोड़ो, पेड़ रोएंगे, यानी कि दूसरों के दुख से दुखी होते थे। दिया बत्ती के वक्त फूलों को मत तोड़ो, फूल बद्दुआ देंगे। दरिया पर जाओ तो उसे सलाम किया करो, वह खुश होता है। कबूतरों को मत सताया करो, वे हजरत मोहम्मद को अजीद हैं, उन्होंने उन्हें अपनी मजार के नीले गुंबद पर घोंसले बनाने की इजाज़त दे रखी है। मुर्गे को परेशान नहीं किया करो, वह मुल्ला जी से पहले मोहल्ले में अजान देकर सबको सवेरे जगाता है।
सबकी पूजा एक सी अलग अलग है रीत, मस्जिद चाहे मौलवी कोयल गाए गीत। ग्वालियर में हमारा मकान था। उस मकान के दोलान में दो रोशनदान थे। उसमें कबूतर के एक जोड़े ने घोंसला बना लिया था। एक बार बिल्ली ने उचक कर दो में से एक अंडा तोड़ दिया। मेरी माँ ने देखा तो उसे काफ़ी दुख हुआ। उसने स्टूल पर चढ़कर दूसरे अंडे को बचाने की कोशिश की, लेकिन इसी में दूसरा भी टूट गया। कबूतर परेशानी में इधर उधर फड़फड़ा रहे थे। उनकी आँखों में दुख देखकर मेरी माँ की आँखों में आँसू आ गए। इस गुनाह को खुदा से मुआफ़ कराने के लिए उसने पूरे दिन रोज़ा रखा। रोज़ा क्या होता है? व्रत। दूसरे दिन उस दिन भर कुछ नहीं खाया पिया, सिर्फ रोती रही और बार बार नमाज पढ़ के खुदा से इस गलती को मुआफ़ करने की दुआ मांगती रही। ग्वालियर से मुंबई की दूरी ने संसार को काफ़ी बदल दिया है। बरसोवा में आज मेरा घर है। वहाँ पहले यहाँ दूर तक जंगल था, पेड़ थे, परिंदे थे और दूसरे जानवर थे। अब यहाँ समुद्र के किनारे लंबी चौड़ी बस्ती बन गई है। इस बस्ती ने न जाने कितने परिंदों से उतना उनका घर छीन लिया है। इनमें से कुछ शहर छोड़कर चले गए हैं और जो नहीं जा सके हैं उन्होंने यहाँ वहाँ यहाँ वहाँ क्या किया, डेरा डाल लिया। इनमें से दो कबूतरों ने मेरे फ्लैट में एक मचान में घोंसला बना लिया है। उसके बाद देखो, उनके खिलाने पिलाने की जिम्मेदारी अभी बड़े कबूतरों की है। वे दिन में कई बार आते जाते हैं और क्यों ना आए जाएं, उनका घर भी है। लेकिन उनके आने जाने से उनके आने जाने से हमें परेशानी भी होती है। वे कभी किसी चीज़ को गिरा करके तोड़ देते हैं, कभी मेरी लाइब्रेरी में घुसकर कबीर या मिर्ज़ा गालिब को सताने लगते हैं। इस रोज़ रोज़ की परेशानी से तंग आकर मेरी पत्नी ने उस जगह उनका आशियाना था, जाली लगा दी। उनके बच्चों को दूसरी जगह कर दिया है। उनके आने की खिड़की को भी बंद कर दिया जाने लगा है। खिड़की से बाहर अब दोनों कबूतर रात भर खामोश और उदास बैठे रहते हैं। मगर अब ना सोलोमन है जो उनकी जुबान को समझकर उनका दुख बांटे, ना मेरी माँ है जो इनके दुखों में सारी रात नमाज में काटे। नदिया सींचे खेत को, तोता कुतरे आम, सूरज ठेकेदार सा सबको बांटे काम। बहुत ही अच्छा सुंदर लेख लिखा है कि अभी जो दूसरों को दुख को समझने वाले लोग थे वह समाप्त हो चुके हैं। पहले समय की बात कुछ और थी। यह बहुत ही सुंदर पाठ जो है आज आपने पढ़ा। इसमें प्रश्नोत्तर देखो, बड़े बड़े बिल्डर समुद्र को पीछे क्यों धकेल रहे थे, लेखक का शहर का घर कहाँ था, मुंबई में बरसों में था, यह सारे जो प्रश्न थे ये कबूतर परेशानी में क्यों फड़फड़ा रहे थे, अभी हमने पाठ में पढ़ा। इसके प्रश्नोत्तर आप लिख के भी कर सकते हो। और अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर से सब्सक्राइब कर लेना, ताकि सारे चैप्टर्स के आपको जो नोटिफिकेशन है वो बेल बटन दबाने से मिलेंगे, तो आप वहाँ पर पे उसको प्रेस कर लेना। Thank you.